कई बार क्या होता है ना कि हम किसी एक ऐसी लड़की से प्यार कर लेते हैं जो कि बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होती है। वो हमारे प्यार को नहीं समझती और कई बार हम उससे भीख मांगते हैं प्यार की, उसके लिए तड़प जाते हैं, लेकिन वो लड़की हमारी एक नहीं सुनती और हमको रुलाती है। इन लड़कियों से कैसे डील किया जाता है, इनको कैसे मैनिपुलेट किया जाता है और कैसे इनसे बचा जाता है, इस वीडियो में हम ये समझने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आपको लड़कियों की साइकोलॉजी बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि उनकी साइकोलॉजी के साथ कैसे अपने आप को बचाया जाता है और कैसे खेला जाता है ताकि आप उस लड़की को मैनिपुलेट कर पाओ, क्योंकि अगर आप नहीं करोगे तो ऐसी लड़कियाँ आपको मैनिपुलेट करेंगी। यह है पार्ट वन। टोटल हम पाँच पार्ट्स बनाने वाले हैं जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। इस पार्ट वन में हम समझेंगे इमोशनल मैनिपुलेशन टेक्निक्स के बारे में। लड़कियाँ बहुत ज्यादा इमोशनली एक्टिव होती हैं, लड़कियों में बहुत ज्यादा इमोशंस होते हैं। जब वो खुश होती हैं तो बहुत ज्यादा खुश होती हैं, जब वो निराश होती हैं तो बहुत ज्यादा निराश होती हैं, जब वो बहुत ज्यादा डरती हैं तो डरती ही चली जाती हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि लड़कियों के मूड स्विंग्स बहुत ज्यादा होते हैं। लड़कियों के इमोशंस को ना सिर्फ आपको समझना है बल्कि उसको कैसे मैनिपुलेट करना है ये भी समझना है। इसमें मैं आपको तीन पॉइंट्स बताने वाला हूं। सबसे पहला पॉइंट है गिल्ट ट्रिपिंग का इस्तेमाल करना। लड़कियां क्या होती हैं ना कि अपनी मनमानी करती हैं, अपनी चलाती हैं। तो आपको क्या करना है कि लड़की को ये फील करवाना है कि जो वो सोच रही है ना वो गलत सोच रही है, जो करने वाली है वो गलत कर रही है, जो अभी तक उसने किया वो गलत किया है, ताकि आप उसको रियलाइज करवा पाओ कि उसने कितना गलत किया है आपके साथ और कितना गलत करने वाली है अपने आने वाले लोगों के साथ। गिल्ट ट्रिपिंग में क्या होता है, आप लड़की को एहसास दिलाते हो कि तूने ये किया ना, तूने कितना गलत किया, तेरी वजह से उसको कितना परेशानी हुई, तेरी वजह से वो कितना ज्यादा सैड हुआ, तेरी वजह से सब कुछ हो रहा है। अब चाहो तो आप इसको मैनिपुलेट करने के लिए भी यूज कर सकते हो। मतलब हो सकता है लड़की ने कुछ भी गलत ना किया हो, लेकिन फिर भी आप उसको ऐसा दिखाओ कि वो सब कुछ गलत कर रही है। जैसे कि आप बोलो कि कल तूने मेरे कॉल को पिक नहीं किया ना, तेरी वजह से मैं रात भर सो नहीं पाया। अब हो सकता है आप सोए हो ना सोए हो, लेकिन आप लड़की को गिल्ट ट्रिपिंग करवा रहे हो कि तेरी वजह से मैं नहीं सोया। या आप कह सकते हो कि यार तूने ना उस दिन मेरे को ना गुड मॉर्निंग विश नहीं किया था ना, उस वजह से मेरा एग्जाम अच्छा नहीं गया, काश तू गुड मॉर्निंग विश कर देती। अब एक काम कर, चल गुड मॉर्निंग कर, लेकिन इस बार ना वीडियो कॉल ऑन करके करियो। अब समझ रहे हो ना उसके बाद आप क्या कहोगे। तो इस तरीके से आप मैनिपुलेट कर रहे हो। दूसरा पॉइंट है प्रेज एंड क्रिटिसिज्म का एक बैलेंस बना के रखना है। लड़कियों को तारीफें बहुत ज्यादा पसंद होती हैं, लेकिन हम लड़के गलती ये करते हैं कि 24 घंटे बस तारीफ ही करते रहते हैं। सुबह उठते ही तुमसे हसीन कौन होगा, तुमसे ज्यादा दिलरुबा कौन होगा, गुड मॉर्निंग मेरी जाने मन। और एंडिंग भी ऐसे ही करते हो कि सो जाओ, अपने सपनों में मुझे याद करना, मैं तुम्हारे सपनों में आऊंगा, फिर बातें करेंगे। इतनी ज्यादा तारीफें करते हो ना सुबह से लेकर शाम तक कि लड़की के लिए वो बहुत ज्यादा ना बोरिंग हो जाता है और वो लड़की बहुत ज्यादा यूज टू हो जाती है। तो या तो आप तारीफ ही बहुत ज्यादा करते हो या क्रिटिसिज्म ही बहुत ज्यादा दे देते हो कि तुमने तो ये नहीं आता, तुम तो प्यार नहीं करती, तुम तो मुझे समझती नहीं हो, तुम तो बहुत गलत हो, तुम तो कुछ भी करना नहीं जानती। आप इन दोनों के बीच का आपको एक बैलेंस पॉइंट ढूंढना पड़ेगा। सही टाइम पे लड़की को प्रेस करो। जब आपको लगे कि लड़की आपको भाव कम दे रही है तो उसको प्रेस करो कि यार तुम बहुत अच्छे से बात करते हो, तुम बहुत अच्छी हो, जब भी मैं तुमसे बात करता हूँ ना मुझे पता नहीं क्या होता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है तुमसे बात करना। लड़की के आप हुस्न की तारीफ करो, बाल की तारीफ करो, जो मर्जी वो करो, लेकिन ओवरडू नहीं करना। और जब आपको लगे कि लड़की कुछ ज्यादा ही उसके लिए यूज टू हो रही है तो तारीफ करना बंद कर दो और क्रिटिसिज्म कब लेकर आ जाओ वहां पर एंगल कि यार ठीक है यार तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था, ठीक है यार बट तुम्हें वो नहीं करना चाहिए था, तुमने कुछ चीजें अच्छे से नहीं करती हो, तुम्हारे अंदर ना ये कमी है। फिर आपको लगे कि लड़की यार कुछ ज्यादा ही बोर हो रही है तो आप प्रेस करना शुरू कर दो। इसी को कहते हैं push pull method. Third point आपको समझना है इमोशनल ब्लैकमेल का उपयोग। कभी हमें किसी को ब्लैकमेल नहीं करना चाहिए किसी भी तरीके से, और जैसा आप सोच रहे हो वैसे तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, जब कोई लड़की टॉक्सिक हो जाए, जब कोई लड़की आपको ब्लैकमेल करना शुरू कर दे, तो ऐसे लोगों से बचने के लिए आपको रिवर्स यूनो कार्ड देना पड़ता है, जो कि होता है इमोशनल ब्लैकमेल का। अब जैसे कुछ लड़कियां होती हैं जो बोलते हैं कि कल मिलना है ना आपको, आप मुझे गिफ्ट नहीं दोगे, वो ना मुझे टॉप बहुत ज्यादा पसंद आ गई, आप गिफ्ट नहीं करोगे मुझे वो। अब वो टॉप भाई चार हजार, पांच हजार, दस हजार कितने की है, लड़की आपसे गिफ्ट ले लेगी। अब ये भी एक ब्लैकमेल है, लेकिन दुनिया इसको नहीं समझेगी। दुनिया बोलेगी हाँ लड़कियों तो गिफ्ट चाहिए होते हैं, तेरे को देना है तो दे, क्योंकि तभी तो मिलेगा। लेकिन जब हमारे ऊपर बात होती है ना, तो हम सबको ना लड़कों को गलत मान लिया जाता है। हम ये चीज करेंगे तो बोलेंगे अरे लड़कियों को यूज कर रहा है, ये करना फलाना ढिमकाना आ जाता है। आपको कुछ गलत नहीं करना, लेकिन जब ऐसी लड़कियां आपको मिले ना जो ब्लैकमेल कर रही हैं, उनसे बचने के लिए आपको करना पड़ेगा। क्या करना है कि सबसे पहले लड़की से अच्छे से बात करनी और रिटर्न में कुछ भी उम्मीद नहीं करनी, रिटर्न में कुछ भी नहीं मांगना। लड़की बात करे तो ठीक है, नहीं कर रही तो कोई बात नहीं। लड़की आपकी तारीफ नहीं करी तो भी उसकी तारीफ करो, लड़की से बात करो। और एक टाइम के बाद जब लड़की को आपकी आदत लग जाए तो लड़की को बोलो यार देखो मुझे लगता है ना कि हमारी फ्रेंडशिप ज्यादा नहीं चल पाएगी, क्योंकि मुझे लगता है ना कि एक तरफ से कहीं ना कहीं ना एक लव वाला सीन आ जाएगा और मुझे वो चीजें नहीं चाहिए, मुझे बस एज अ फ्रेंड रहना है। लड़की बोलेगी हाँ मैं एज अ फ्रेंड ही हूँ। तुम बोलो नहीं यार मुझे लगता है ना तुम्हें कहीं ना कहीं एक लव का एंगल आ रहा है और मैं नहीं चाहता वो चीज है। इससे क्या हुआ ना, आपने लड़की के मन में ना एक चूहा डाल दिया जो कि है प्यार का। अब लड़की बोलेगी यार मुझे तो प्यार नहीं हुआ, आपने तो बोल दिया कि प्यार हुआ। लड़की उसके बारे में सोचेगी और अब प्यार नहीं भी होगा ना तब भी उसको प्यार हो जाएगा। और जब ये ऐसी चीजें हो जाए तो लड़की को बोला यार नहीं यार मुझे लगता है ना कि अगर मुझे भी प्यार हो गया तो इशू हो जाएगा, यार रहन देते हैं यार, फ्रेंडशिप नहीं करते हैं। इनडायरेक्टली आप ये बता रहे हो कि अगर मुझे प्यार हो गया तो मुझे रिलेशनशिप चाहिए, अदरवाइज मैं ये फ्रेंडशिप भी नहीं रखूंगा, क्योंकि लड़की को आपकी आदत लग पाई है तो भाई लड़की आपको नहीं छोड़ेगी और इस वजह से लड़की कहीं ना कहीं समझ लो ना ब्लैकमेल नहीं कहेंगे इसको, बट हाँ लड़की के सामने आप कम से कम अपने आप को डिफेंड कर पाओगे। अगले पार्ट के लिए कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर उस वीडियो को जरूर देखना। धन्यवाद।